अगर जीना चाहते हो, तो पढ़ने लाए कुछ लिख जाना, या फिर लिखने लाए कुछ कर जाना अभी कई जीद बाकी है, कई हार बाकी है, अभी तो जिन्दगी का सार बाकी है यहां से चले हैं नई मन्जिल के लिए यह तो एक पन्ना था अभी तो पूरी किताब बाकी है रोज रोज गिर कर भी मुकमल खड़ाओं एं मुश्किलों देखो मैं तुमसे कितना बड़ा हूँ मन्जिल मिले या ना मिले यह तो मुकदर की बात है लेकिन हम कोशिज भी ना करें ये बहुत कलत बात लोग आपकी बुराई भी करें तो अपने लक्ष को ना छोड़ें क्योंकि लक्ष के प्राप्ती होते ही लोगों की राई बदल जाती है एक बार मान लेते हैं कि किस्मत में लेके फिसले नहीं बदला करते लेकिन एक बार आप फिसले लेकर तो देखिए क्या पता किस्मत ही बदल जाए सक्सेस के लिए यह ज़रूरी नहीं है कि आपकी उम्र क्या है बलकि ज़रूरी तो यह है कि आप सोच की सुम्र की रखते है माइंड सेट हमेशा ऐसा ही रखना कि जो मुझे आता है वो हमें कर दूँगा और जो मुझे नहीं आता है वो हमें सीख लूँगा साबुन से नहाने वाले तो सिर्फ लिपास बदलते हैं लेकिन जो पसीने से नहाते हैं वो एक दिन इतिहास बदलते हैं रोकर मुस्कुराने का मजा ही कुछ और है जिंदगी में कुछ खोकर पाने का मजा ही कुछ और है जिंदगी में हार और जीत तो लगी रहती मेरे दोस्त लेकिन हार के जीतने का मजा ही कुछ और है लहरों से डर कर नहीं आपार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है जूटी शान के परिंदे ही ज़्यादा फड़फडाते हैं क्योंकि बास क्यूडान में कभी भी आवाज नहीं होती जो मन्जिलों को पाने की चाहत रखते हैं वो पानी पर भी पत्थरों के पुल बना देते हैं जिसने कहा कल दीन गया डर जिसने कहा परसो बीत गये बरसो जिसने कहा आज उसी नहीं किया राज हार तब होती है जब मान लिया जाता है और जीत तब होती ही जब ठान लिया जाता है इसलिए कहते हैं मन के हारे हारे और मन के जीते जीत मान लिया तो हार और अगर ठान लिया तो जीत अगर काम्याभी चाहते हो तो खुट पर गोर करो इस दुनिया को इग्नोर करो और फिर देखना सब तुम पर गोर करेंगे ए समंदर तुझे गुमान है न अपने उचेकत पर मुझको देख नन्भासा परिंदा हूँ फिर भी तेरे उपर से गुजर जाता हूँ चाह तुझ में सुरस सी है सुरस से पहले तुझे उठना पड़ेगा चाहता है सुरस सा चमकना तो पहले सुरस सा जलना पड़ेगा मान जी तेरी कश्टी के तलबदार भहुते इस पार कुछ मगर उस पार भहुते इस से उपर उठकर को सोच जिन्दगी सुकुन का दूसरा नाम बन जाएगी माना कि अच्य लोह के साथ बुरा होता है ये एक सच है लेकिन बुरे लोह के साथ बहुत बुरा होता है यह भी एक सच है ये दुनिया अगर आप से नurt भी करे तो तुम डरना मत क्योंकि जिस पेड़ पर फल उकते हैं ये दुनिया उसी पर पत्थर मारती है मढ़ने के बाद भी अगर जीना चाहते हो तो पढ़ने लाए कुछ लिख जाना या फिर लिखने लाए कुछ कर जाना अभी कई जीत बाकी है कई हार बाकी है अभी तो जिन्दगी का सार बाकी है यहां से चले है नई मन्जिल के लिए यह तो एक पन्ना था अभी तो पूरी किताब बाकी है रोज रोज गिर कर भी मुकमल खड़ाओं ए मुश्किलों देखो मैं तुमसे कितना बड़ा हूँ